Hello everyone, welcome back again to my visual YouTube channel. मैं Karan Arora, founder and CEO Itronix Solutions, आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं market basket optimization के बारे में, जहां पे हम आ, कुछ recommendation engine बनाने वाले हैं, कुछ recommender system बनाने वाले हैं, जिसके थ्रू हम यहाँ पे अपने प्रोडक्ट्स को रिकमेंड करेंगे। अब किस तरह के हमारे यहाँ पे जो आइटम्स हैं जिसको हमें रिकमेंड करना है वो एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे जो मेरे पास डेटा है वो आप देख सकते हैं कि मेरे पास नंबर ऑफ़ ट्रांजैक्शंस की अगर मैं बात करूँ तो इसमें 7500 के आसपास ट्रांजैक्शंस हैं। अब हर एक ट्रांजैक्शंस के अकॉर्डिंग मेरे को देखना है कि लेट से अगर कोई आ, जैसे सेकंड ट्रांजैक्शन की बात करूँ उसमें बर्गर, मीट बॉल्स और एग्स ये सारी हैं। ऐसे कि जैसे हमने लास्ट की दो वीडियोस के अंदर देखा था, सबसे पहले कि आ, ये market basket optimization से पहले हमने recommendation engine होता क्या है, उसके बाद हमने उसको मैनुअली सॉल्व किया था। देन उसकी नेक्स्ट की वीडियो में हमने ये चेक किया था कि किस तरह से हम प्रैक्टिकली Apriori algorithm को यूज़ करके अब यहाँ पे recommendation engine बना सकते हैं। तो अगर आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आपको ये बोलूँगा कि आप इससे पहले वाली दो वीडियोस देख लें ताकि आपको जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हो जाए। अगर आपके कॉन्सेप्ट्स ऑलरेडी क्लियर हैं तो ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद है। अब यहाँ पे देखें कि अगर सेकंड ट्रांजैक्शन की बात करें उसमें जो पर्सन है वो बर्गर, मीट बॉल और एग लेके गया है। थर्ड ट्रांजैक्शन की बात करें उसमें सिर्फ चटनी है। और फोर्थ ट्रांजैक्शन की बात करें उसमें एवोकेडो, टर्की ये ट्रांजैक्शन में गया है। और अगर फिफ्थ ट्रांजैक्शन की बात करें उसमें mineral water, milk, energy bar, उसके बाद whole wheat rice and green tea, ऐसी बहुत सारी ट्रांजैक्शंस हैं। अब जब इतनी सारी ट्रांजैक्शंस में से लेट से कि आ, मैं यहाँ पे एग्स लेने आया हूँ, एग्स के बाद मैं ऐसी कौन सी चीज़ लूँगा कि मैं ब्रेड लेता हूँ, मिल्क लेता हूँ, क्या लेता हूँ। लेट से मैं बर्गर लेने आऊँ और बर्गर के साथ मैं फ्रेंच फ्राइज़ लूँ या बर्गर के साथ मैं केचप लेता हूँ, बर्गर के साथ या मैं कोई पिज़्ज़ा लेता हूँ, या कुछ भी हो सकता है, राइट। तो वो मेरे को ऐसे कितने परसेंट चांसेस होंगे कि लेट से अगर मैं बर्गर लेने आया हूँ, बर्गर के साथ मैं cooking oil, eggs, mineral water, turkey, जैसे इसने ये चार ट्रांजेक्शन्स ले ली, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। जैसे चॉकलेट के साथ चिकन भी ले रहा है, हनी भी ले रहा है, ऑयल भी है, कुकिंग ऑयल भी है, राइट। ऐसे यहाँ पे टर्की, एग, यहाँ पे टमाटो, स्पेगेटी, मिनरल वाटर, ये बहुत सारी ट्रांजेक्शन है। अब हमें यहाँ पे अपना recommendation engine बनाना है, तो उसके लिए चलते हैं यहाँ पे अपनी साइट के ऊपर। अब यहाँ पे इसको कैसे इम्प्लीमेंट करना है प्रैक्टिकली, तो सबसे पहले जितनी लाइब्रेरीज हैं उसको इंपोर्ट कर लेते हैं। Import numpy as N P. Second library जो है विच इज़ पांडास, तो इंपोर्ट कर लेता हूँ पांडास एज पी डी को। और अगर मेरे को विजुअलाइजेशन की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं मैटप्लॉटलिब को यूज़ कर सकता हूँ। Import matplotlib dot pyplot as P L T. तो यहाँ पे जितनी भी मेरी लाइब्रेरीज हैं उसको मैंने इंपोर्ट कर लिया। इंपोर्ट करने के बाद डेटा को सबसे पहला स्टेप ये होगा कि हम अपने डेटा को रीड करें, विच इज़ जो डेटा प्री प्रोसेसिंग के लिए हम यूज़ करेंगे, which is P D dot read underscore C S V. तो इसको मैंने यहाँ पे एक डायरेक्टरी पीछे रखा हुआ है, तो मैं दो डॉट्स लगा रहा हूँ ताकि एक डायरेक्टरी पीछे चला जाए। उसके अंदर डेटा सेट्स नाम का फोल्डर है और उसके अंदर मेरी फाइल पड़ी है market basket optimization dot C S V. तो जैसे इसको रन करूँगा ये पूरा डेटा रीड कर लेगा, लेकिन फर्स्ट लाइन अगेन इसने एज अ कॉलम्स के नेम उठा लिए, तो यहाँ पे हम लिख देंगे हेडर इक्वल्स टू नन। अब इसको मैं किसी वेरिएबल में स्टोर कर लेता हूँ, लेट्स से ये मेरा डेटा है, राइट। अब कितनी नंबर ऑफ रोज़ हैं, 7501 रोज़ हैं एंड 20 कॉलम्स हैं। अब इसके बाद हमें क्या करना है, अगेन इसमें भी बहुत सारी एन एन वैल्यूज़ हैं। अब इन एन एन वैल्यूज़ को हमें रिमूव करना है, जैसे कि लास्ट की वीडियो में हमने किया था। तो अगर तो पूरा डेटा लिस्ट में कन्वर्ट करना, क्योंकि जब हम Apriori algorithm को यूज़ करते हैं वहाँ पे हमें अपना डेटा लिस्ट ऑफ लिस्ट के अंदर देना होता है। अगर मैं डेटा डॉट, अ, वैल्यूज़ कर दूँ, ये मेरा एरे में कन्वर्ट हो गया। उसके बाद इस एरे को अगर मैं लिस्ट में कन्वर्ट कर दूँ तो टू लिस्ट नाम का फंक्शन कॉल कर सकता हूँ। ये पूरा डेटा मेरा लिस्ट ऑफ लिस्ट में आ जाएगा। बट इसमें एक प्रॉब्लम ये आ जाएगी क्योंकि इसमें जो एन एन वैल्यूज़ है वो भी साथ में शो कर रहा है, तो हमें ये एन एन वैल्यूज़ जो हैं ये नहीं चाहिए। अब इसके लिए हमने क्या किया था, हमने मैन्युअली एक फॉर लूप लगाई थी। तो फॉर लूप, अ, जैसे मैं एक, अ, ट्रांजैक्शन नाम की लिस्ट के अंदर मैं अपना पूरा डेटा लिस्ट ऑफ लिस्ट के अंदर लेके आना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैंने किया था फॉर आई इन रेंज, यहाँ पे, अ, जितनी मेरी लेंथ है डेटा सेट की, अब मेरी जो लेंथ है डेटा सेट की वो 7500 के आसपास है, तो मेरे को उतनी नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस चाहिए। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि जो मेरी टी नाम की लिस्ट है उसके अंदर मैं अपेंड कर दूंगा। अपेंड क्या करूँगा, अपनी लिस्ट के, इस लिस्ट के अंदर एक और लिस्ट अपेंड कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं एक लिस्ट ले रहा हूँ जो कि मेरी as a list comprehension use होगी। इसके अंदर मैं क्या करूँगा कि मेरे को हर एक एलिमेंट को, अ, अ, एक एक करके अपनी इस लिस्ट के अंदर ऐड करना है। तो मतलब मेरी ये जो लिस्ट है इसके अंदर एक फर्स्ट ट्रांजैक्शन होगी, ये सेकंड ट्रांजैक्शन होगी, ये थर्ड ट्रांजैक्शन होगी। ये वाली मेरी इंडेक्स आई के अंदर, ये मेरी मतलब इंडेक्स 0 के अंदर है, ये इंडेक्स 1 के अंदर होगी और ये इंडेक्स 2 के अंदर होगी। अब 0 के अंदर मेरी first item, second item, third item, fourth item, ऐसी फर्स्ट के अंदर 3 आइटम है, ऐसी इस इंडेक्स के अंदर जितनी आइटम्स हैं हमें वो लेके आनी है। अब यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ फॉर जे इन रेंज, यहाँ पे, अ, जितनी मेरी, अ, नंबर ऑफ मैक्सिमम ट्रांजैक्शंस कितनी हो सकती है, तो उसने मेरे को नंबर ऑफ कॉलम्स कितने बताए हैं, 20। तो यहाँ पे आप 20 कॉलम्स चेक कर सकते हो। तो मैं इसको 20 तक लूप ले, लगा लेता हूँ। फॉर आई इन रेंज यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि 20 तक स्टार्ट कर, लेट से 0 से 20 कर देते हैं, या आप ड-, अ, सीधा 20 भी लिख दोगे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इसमें जो भी विको वैल्यूज़ आ रही हैं, अब ये वैल्यू जो है एन एन है ये स्ट्रिंग के अंदर नहीं है। अगर ये भी मेरे को स्ट्रिंग के अंदर चाहिए तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा कि मेरे को ये वैल्यू स्ट्रिंग के अंदर प्रोवाइड कर दो, जो भी तुम्हारे, अ, डेटा के अंदर, जो भी हमारे डेटा के अंदर डॉट वैल्यूज़, जो मेरा एरे बन गया, एरे के इंडेक्स आई पे जो वैल्यू पड़ी है और उसकी जे की जो वैल्यू आ रही है वो मेरी स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते जाऊँ। तो ये हमारा हो गया जो हमने लिस्ट के अंदर पास करना था। और ये वाली चीज़ भी यहाँ पे नहीं आएगी, इस चीज़ को भी मेरे को अपनी लिस्ट के अंदर ही पास करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे इसको लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन यूज़ कर रहा हूँ। तो फॉर जे इन रेंज जीरो से लेके ट्वेंटी तक जो भी वैल्यूज़ आ रही हैं वो मेरे को यहाँ पे चाहिए। अब इसमें से मेरे को एन एन वैल्यू नहीं चाहिए, राइट, नहीं तो उसको भी रिकमेंड कर देगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा एन एन वैल्यूज़ है तो बोलेगा एन ए, अगर आप एग्स लेने जा रहे हो उसके साथ आप एन एन ले लो, तो मेरे को वो नहीं चाहिए। तो यहाँ पे एक इफ़ कंडीशन लगाते हैं, इफ़ कि अगर यहाँ पे मैं स्ट्रिंग यूज़ कर रहा हूँ, स्ट्रिंग के अंदर यहाँ पे डेटा सेट जो मेरा डेटा है, डेटा डॉट वैल्यूज़ जो आई कोमा जे पे जो मेरे को वैल्यू आ रही है जो मेरी स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दी, अगर वो मेरी not equal to N N है तभी तुमने इस लिस्ट के अंदर जो डेटा है वो अपेंड करना है। अब जैसे इसको मैं यहाँ पे रन करता हूँ तो ये डेटा सेट्स मैंने यहाँ पे कहीं पे लिख दिया, तो इसकी जगह मेरा डेटा आएगा। और फर्दर जो एरर दे रहा है कि वैल्यूज़ के स्पेलिंग गलत है, तो V A L U E S, तो ये मेरी जो लिस्ट है ये क्रिएट हो चुकी है। अब इस लिस्ट को अगर मैं यहाँ पे रन करता हूँ, अब यहाँ पे आपको कोई भी एन एन वैल्यू नहीं दिखेगी। जैसे यहाँ पे कोई एन एन वैल्यू नहीं है, ये मेरी सेकंड ट्रांजैक्शन है। थर्ड ट्रांजैक्शन में सिर्फ मेरे पास चटनी दी तो सिर्फ वही ट्रांजैक्शन शो कर रहा है। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, अपनी एल्गोरिदम के अंदर यहाँ पे अपने रूल्स बनाने हैं। तो वहाँ पे हम फ्रॉम Apriori इंपोर्ट कर लेंगे Apriori को, राइट। तो ये हमने इंपोर्ट कर लिया। अगर आपके पास ये एल्गोरिदम नहीं है, आपके पास ये पैकेज नहीं है पाइथन का, तो पिप इंस्टॉल आपको Apriori कर देना है, पिप इंस्टॉल Apriori. या आप मेरी लास्ट की वीडियो भी चेक कर सकते हैं जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि किस हिसाब से आपको ये पैकेज इंस्टॉल करना है। और उसके बाद यहाँ पे Apriori फंक्शन को कॉल करेंगे, इसके अंदर हम पास करेंगे अपनी ट्रांजैक्शन नाम की लिस्ट। उसके बाद तीन चीज़ें आपको बतानी होती हैं, मिनिमम सपोर्ट, मिनिमम कॉन्फिडेंस और मिनिमम लिफ्ट और मिनिमम लेंथ। ये चारों चीज़ें भी ऑलरेडी मैं लास्ट की वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। सपोर्ट क्या होती है, तो यहाँ पे जस्ट मिनिमम सपोर्ट हमें कितनी देनी है। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री ले लेते हैं, सिर्फ थ्री परसेंट या ट्रांजैक्शंस ले लेते हैं, एटलीस्ट वो सेल हुई होनी चाहिए, क्योंकि अगर इसको बढ़ा देंगे तो इतनी ज़्यादा ट्रांजैक्शंस में से हो सकता है कि वो आइटम उतने नंबर ऑफ टाइम रिपीट ही ना हो पाए। या फिर हम इसको चेंज भी करके देखेंगे। नेक्स्ट हमें देखना है मिनिमम कॉन्फिडेंस जो है वो हमारे पास कितना मिलता है, लेट्स से ज़ीरो पॉइंट थर्टी फाइव, कि एटलीस्ट अगर मैं एक आइटम बाय कर रहा हूँ तो थर्टी फाइव परसेंट चांसेस होने चाहिए कि मिनिमम कि वो बाय हुई होनी चाहिए। उसके बाद मिनिमम जो लिफ्ट है वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, लेट्स से मैंने सेट कर दी थ्री, और जो मिनिमम लेंथ है वो भी सेट कर देते हैं which is equals to two. अब ये क्या करेगी, सारे के सारे रूल्स हमारे पास यहाँ पे बन जाएंगे। अब इन्हीं रूल्स को मैं लिस्ट में कन्वर्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे जितने रूल्स हैं वो हमारे पास यहाँ पे शो हो चुके हैं। तो फर्स्ट रूल क्या बोलता है कि अगर आप पास्ता और एस्केलोप लेते हो तो उसके साथ जो उसकी सपोर्ट आ रही है वो 0.005 है, मतलब 5% चांसेस हैं और कि वो आप मतलब मिनिमम 5% तो आइटम आपकी सेल हुई हुई है। और उसके साथ अगर आप एक आइटम ऐड करते हो जो आपकी बेस आइटम है फ्रोज़न सेट, कौन सा बेस, बेस आइटम कौन सी है, पास्ता। पास्ता के साथ अगर आप नेक्स्ट आइटम ऐड करते हो एस्केलोप, तो उसके कितने चांसेस है कि आप बाय करते हो, 37%। मतलब पास्ता के साथ जिन्होंने इसको बाय किया है वो 37% चांसेस थे। सेकेंड आइटम की बात करते हैं, मेरे पास दो आइटम्स हैं, tomato sauce and ground beef. और अगर हम ऑर्डर स्टैटिस्टिक्स की बात करें, अगर मैं आइटम बेस की बात करूं, अगर आप टोमेटो सॉस लेते हो, टोमेटो सॉस के साथ अगर आप ग्राउंड बीफ ऐड करते हो देन 37% लोगों ने टोमेटो सॉस के साथ ग्राउंड बीफ को बाय किया है। थर्ड, अगर हम देखें एवोकेडो मिल्क और स्पेगेटी की बात करें, यहाँ पे इसकी ऑर्डर स्टैटिस्टिक्स की बात करें, यहाँ पे दो चीज़ें मेरे पास, एवोकेडो और स्पेगेटी। अगर आप ये दो चीज़ें लेके जाते हो, इसके साथ अगर आप मिल्क भी ऐड करते हो देन 41% लोग ऐसे थे जिन्होंने एवोकेडो स्पेगेटी के साथ मिल्क को बाय किया। तो इसकी जो कॉन्फिडेंस आ रही है वो कितनी आ रही है, 41% लोगों ने इसको बाय किया। सेम ऐसी टोमेटो केक, फ्रोज़न वेजिटेबल्स, इसकी ऑर्डर स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो यहाँ पे टोमेटोज़ एंड केक अगर आप बाय करते हो, इसके साथ फर्दर अगर आप फ्रोज़न वेजिटेबल्स की बात करें तो 36% लोगों ने इसको बाय किया। तो हमने मिनिमम कॉन्फिडेंस कितना सेट किया था, 35। अब इसको मैं 50 करता हूँ कि मेरे को मिनिमम कॉन्फिडेंस 50 चाहिए, एटलीस्ट 50% टाइम वो मेरी जो आइटम है वो, अ, परचेज हुई होनी चाहिए। तो यहाँ पे अगर मैं सैरल्स की बात करूँ, ग्राउंड बीफ और स्पेगेटी की बात करूँ, इसमें क्या है कि अगर आप सैरल्स और ग्राउंड बीफ लेते हो, इसके साथ अगर आप आइटम स्पेगेटी बाय करते हो देन 67% चांसेस है कि कोई भी लोग अगर वो सैरल और अगर वो ग्राउंड बीफ लेने आए हैं, उसके साथ 67% चांसेस हैं कि वो स्पेगेटी लेके ही जाएगा, राइट। तो मैं इस हिसाब से अपनी, आ, जो आपने देखा होगा बेस्ट प्राइस या मेट्रो या जितने बड़े ऐसे स्टोर हैं, उन्होंने इस हिसाब से अपने आइटम्स को रखा होता है कि हम वो मैक्सिमम आइटम्स अपनी, आ, जो बास्केट है उसमें ऐड कर सकें। सेम वे आप बिग बास्केट को देखोगे, उन्होंने भी सेम इसी वे में अपने जो प्रोडक्ट्स हैं वो इसी हिसाब से अरेंज किए होते हैं। या आप Amazon को देख लो, वो भी आपको प्रोडक्ट इसी तरह से रिकमेंड करती है। अब इसमें से मेरे को ये निकालना है कि मेरा जो सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्ट है वो कौन सा सेल हुआ है। तो मेरे को मैक्सिमम सोल्ड आइटम अपनी निकालनी है कि सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट मेरा कौन सा सेल हुआ है। तो, अ, यहाँ पे, अ, ये लिख देते हैं check maximum सॉल्ड आइटम। तो मेरे को ये चेक करना है कि मेरी सबसे ज़्यादा ऐसी कौन सी आइटम है जो सबसे ज़्यादा सोल्ड हुई है। तो मेरा जो डेटा है उसको मैं एरे में कन्वर्ट कर लेता हूँ। वैल्यूज़, वैल्यूज़ को बाद इसको टू डी एरे को वन डी एरे में कन्वर्ट करने के लिए मैं रेवल फंक्शन का यूज़ करता हूँ। और अब, आ, इसको मैं, आ, किसी डी नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेता हूँ। अब ये मेरा पूरे का पूरा डेटा एक वन डी एरे के अंदर आ चुका है, बीच में एन एन वैल्यूज़ भी पड़ी हैं, राइट। अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इंपोर्ट कर लेता हूँ कलेक्शंस नाम की लाइब्रेरी को। ये क्या करती है, आपकी वैल्यूज़ को काउंट कर लेती है। तो कलेक्शंस के अंदर मेरे पास एक फंक्शन है काउंटर। काउंटर के अंदर आप अपने डी को पास कर दो और ये आपकी, अ, जो जितनी भी वैल्यूज़ हैं उसको काउंट करके यहाँ पे बता देगा। तो ये बता रहा है कि सबसे, अ, जो श्रिम्प है वो 536 टाइम सोल्ड हुआ है, आलमंड्स 153 टाइम सोल्ड हुए हैं, एवोकेडो 250 टाइम सोल्ड हुए हैं। तो ये आपको यहाँ पे दिखा दिया उसने। अब इसी चीज़ को अगर मैं फर्दर, अ, अपने डेटा फ्रेम में लेके आना चाहता हूँ तो P D dot data frame, यहाँ पे, अ, मैं अगर वैल्यू लिखता हूँ तो ये मेरी, अ, जो वैल्यू है फ़िलहाल ये, अ, डिक्शनरी के अंदर है। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे वो जो मेरी वैल्यू डॉट अगर मैं आइटम्स लिखता हूँ तो ये क्या कर देगा, यहाँ पे, अ, मेरे डेटा को, अ, लिस्ट ऑफ टपल्स के अंदर पास कर देगा। जब लिस्ट ऑफ टपल्स के अंदर डेटा आ जाएगा देन हम इजीली इसको डेटा फ्रेम में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आइटम्स लिख देता हूँ और ये वाला डेटा मेरा ईजिली डेटा फ्रेम में कन्वर्ट हो गया। और उसके बाद फर्दर, आ, आप इसको सॉर्ट कर सकते हैं। वो आपको ऑलरेडी मालूम है कि इसको कैसे सॉर्ट करना है। सॉर्ट करने के बाद ईजिली हमें ये पता चल जाएगा कि किस हिसाब से हमारा जो सबसे जो, आ, हाईएस्ट आइटम सेल हो रही है वो कौन सी है। अब अगर इन कॉलम्स के मेरे को नेम रीनेम करने हैं तो उसके लिए हम लिख सकते हैं डी एफ डॉट रीनेम, यहाँ पे columns equals to curly bracket zero को, आ, जो कॉलम है मेरे पास ज़ीरो और वन है, ज़ीरो को लेट से मैं कॉलम कर देता हूँ आइटम्स, और यहाँ पे जो वन है उसको मैं रीनेम कर देता हूँ लेट से, अ, टोटल जो उनकी काउंट है आइटम और उसकी टोटल वैल्यू। तो इसको मैं, अ, फर्दर यहाँ पे करूँ तो ये मेरा डेटा फ्रेम जो है ये रीनेम हो जाएगा। तो इसको मैं डी एफ वेरिएबल के अंदर ही अपडेट कर देता हूँ। अब फर्दर, अ, मेरे पास ये आ चुका है। अब मैं D F dot sort underscore values यहाँ पे लिख सकता हूँ by equals to total column के अकॉर्डिंग डेटा को सॉर्ट कर दो और असेंडिंग इक्वल्स टू क्या कर दो, फॉल्स कर दो। तो अगर असेंडिंग इक्वल्स टू फॉल्स भी कर देंगे तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा दिखा रहा है कि आपकी जो एन एन वैल्यूज़ हैं ये आपकी इतनी वैल्यूज़ पड़ी हैं, तो इसमें one lakh twenty thousand six hundred fifty seven, तो हमें ये नहीं चाहिए। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे आ, वन से स्टार्ट करके पूरी रोज़ उठा लेंगे। तो हमने वो हटा दिया, उसके बाद 120 रोज़ मेरे पास बची। सबसे ज़्यादा जो आइटम सोल्ड हुई सोल्ड हुई है वो हुई है आपकी मिनरल वाटर्स। उसके बाद आपके एग्स सबसे ज़्यादा हुए हैं, then spaghetti, then French fries, then chocolates, right. अब यहाँ पे अगर मैं ये देखूँ कि अगर मैं आ, अपने रूल्स, अगर आप बोलो कि मैं स्पोर्ट सबसे ज़्यादा हाई कर दूँ कि मैंने स्पोर्ट 0.003 ही क्यों ली, अब ऐसा भी हो सकता है अगर मैं स्पोर्ट हाई कर दूँ तो जैसे अगर मैं गर्मियों की बात करूँ वहाँ पे जैसे मिनरल वाटर हो गया या आपकी ड्रिंक्स होगी, सॉफ्ट ड्रिंक्स होगी, ये सबसे ज़्यादा सोल्ड होती हैं। सर्दियों में ये चीज़ें सोल्ड नहीं होती हैं, राइट। तो वही चीज़ अगर आप स्पोर्ट बहुत हाई कर दोगे तो आपको सर्दियों में भी ये आइटम्स रिकमेंड करता रहेगा। सर्दियों में मैं क्या बोलूँगा कि मेरे को इसकी जगह कॉफ़ी रिकमेंड कर दो या कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो कि सर्दियों में स्पेशली सबसे ज़्यादा सोल्ड होते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है, आपको अपने rules time to time change करते जाने हैं और आपको ये भी देखना है कि किस सीज़न के अकॉर्डिंग या आ, किस तरह से आपकी जो आइटम्स है वो आपको रिकमेंड में लेके आनी है। तो अगर मैं ये देखूँ सबसे ज़्यादा जैसे आ, बहुत सारी ऐसी ई कॉमर्स साइट्स हैं वहाँ पे उन्होंने लिखा होता है कि ये मेरा सबसे हॉट ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है, तो मतलब जो सबसे ज़्यादा सोल्ड हुआ है वो क्या है हमारा मिनरल वाटर, उसके बाद क्या है एग्स और उसके बाद क्या है spaghetti, then French fries, then chocolate. मतलब ये लोग इस डेटा के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो ये सबसे ज़्यादा चीज़ें जो हैं ये आपकी सोल्ड हुई हैं। अगर हम देखें बाकी आइटम्स को अगर कंपेयर करें तो कई बार क्या होता है, जैसे आप बेस्ट प्राइस वगैरह स्टोर पे जाते हो तो उन्होंने बिल्कुल आगे ही वो आइटम्स रखी होती हैं कि जब आप बास्केट को लेके आ रहे हो तो आप बोलते हो वाह ये प्रोडक्ट तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसको भी मैं अपनी ऐड कर दूँ, बिलिंग टाइम भी आप उसको ऐड कर दोगे, राइट। तो ऐसी वो आइटम्स होती हैं कि जो सबसे ज़्यादा सोल्ड हुई होती हैं वो आपको यहाँ पे दिखाया जाए। ई कॉमर्स उसको अपना मोस्ट ट्रेंडिंग प्रोडक्ट या हॉट प्रोडक्ट वो जैसे बोलते हैं उस तरह से उसको शो कर देते हैं। सो अब आपको क्लियर हो गया होगा किस हिसाब से आप अपना एक market basket optimization को यूज़ कर सकते हो और एक recommendation engine बना सकते हो। Same way Netflix movies recommend कर रही है, यूट्यूब वीडियोज़ रिकमेंड कर रही है, बिल्कुल इसी तरह से एसोसिएशन रूल आपका फॉलो करता है और आपको रिकमेंड करता है। रिकमेंडेशन दूसरे वे में भी होती है कि जो चीज़ आप सर्च कर रहे हो, राइट, जो चीज़ आप सर्च कर रहे हो आपको वही चीज़ बार बार दिखाई जाती है, वो भी एक तरह की रिकमेंडेशन है। आपने फ्लिपकार्ट पे गए, आपने सर्च किया लैपटॉप, अब आपको वो लैपटॉप ही रिकमेंड करता रहेगा। जब भी आप दोबारा कभी फ्लिपकार्ट पे जाओगे या कहीं और वेबसाइट के ऊपर भी जाओगे वहाँ पे भी आपको लैपटॉप की ऐड दिखेगी, वो भी एक तरह से recommendation engine की तरह काम करता है। लेकिन ये वाला क्या है, यहाँ पे हम लोगों के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग देखते हैं कि जैसे फर्स्ट टाइम इसने ये ये चीज़ पिक करी, इस चीज़ के साथ सेकंड पर्सन ने जैसे मिनरल वाटर लिया, मिनरल वाटर के साथ आ, जो एग्स ले लिए इसने, ऐसे ही मिनरल वाटर के साथ कोई दूसरा आया उसने भी एग्स ले लिए, तो हम ऐसे कॉम्बिनेशन लगाते हैं। ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने मिनरल वाटर के साथ एग्स को लिया, स्पेगेटी को लिया, फिर देखते हैं किसका कॉन्फिडेंस सबसे हाईएस्ट है, तो इस हिसाब से हम अपने recommendation engine बनाते हैं। सो होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। इसके related if you have any doubt you can ask me in the comment section, you can join my Telegram channel, WhatsApp group. ऐसी इंटरेस्टेड वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.